अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके सामने एक नया hairstyle लेकर आई हूँ और ये मोस्ट डिमांडिंग hairstyle है। ये हमें किसी ने इट्स डायरी गर्ल नाम की, की कोई आईडी है, वहाँ से उन्होंने हमें कमेंट्स किया है कि आप ही अगर आपको hairstyle सिखाना नहीं होता तो आप देती क्यों हैं। यानी कि एक बहुत ही हमदर्दाना हमें मैसेज किया था, जिसकी वजह से हमने ये स्टाइल अब आपको बनाना सिखा रहे हैं। तो इस सबसे पहले हमने एक सेक्शनिंग करने के बाद हमने डोनट लगा दिया और डोनट लगाने के बाद जो फ्रंट के बाल थे वो हमने बैक कॉम करके इस डोनट को कवर कर दिया। फ्रेंड्स, अगर अभी तक के आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और आ जाएं जल्दी जल्दी हमारे चैनल की तरफ ताकि हम आपको एक बेहतरीन से hairstyle बनाना सिखा दें। सेक्शनिंग के बाद जो हमने फ्रंट की सेक्शनिंग की थी, अब हमने उसके ऊपर भी आगे से हमने काम करना शुरू कर देना है। जिस तरह से बाल क्रीम होते हैं, आप ये ना करें कि आप क्रीम के अंदर ही स्टाइल बनाना शुरू कर दें। बहुत ज़्यादा हमने ऐसे स्टाइल देखे जो क्रीम के साथ ही बना देते हैं और आप यकीन करें वो इतने कोई रफी और बुरे लग रहे होते हैं कि उनमें ज़रा खूबसूरती नहीं होती, ना शाइन होती है। तो आपने साथ साथ स्टाइलिंग के अंदर स्ट्रेटनर का भी यूज़ करना है। अब हमने जब पीछे से डोनट पोनी के साथ छुपाया है तो साथ ही फ्रंट की भी थोड़ी सी लेयर लेनी है और उसको भी हमने हल्की सी बैकअप बना के जो हमारा पीछे से डोनट हमने लगाया हुआ वो कंप्लीट कवर कर देना है ताकि डोनट दिखाई ना दे, ओनली पोनी ही ऊपर से दिखाई दे। अब आप फ्रंट की जो बाल हैं हमने जो पीछे छोड़े हुए हैं उसको हल्का हल्का सा बैक कॉम करें। बैक कॉम करने के बाद हल्का सा आपने वहाँ पे स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद फ्रंट के सारे बाल पीछे वाले बालों के साथ मर्ज कर देना है। नीट, बिल्कुल नीट एंड फाइन आपने काम करना है। उनको नीट करके हल्का सा स्ट्रेटनर करें और स्ट्रेटनर करने के बाद फ्रेंड्स पीछे हम इसको पिन अप कर देंगे और उसके बाद हम आगे पे काम करेंगे। तो यही पोनी की सब ये जो हाइट है इसकी सबसे ज़्यादा खूबसूरती यहाँ से आती है जो हम पीछे काम कर रहे हैं। ये हमारा काम बहुत ज़्यादा फाइन होना चाहिए। फ्रेंड्स, हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं, बहुत अच्छी वीडियोस लेकर आते हैं। ये वो वाले हमारे तमाम स्टाइल होते हैं जो आप इजीली किसी भी सैलून की रनिंग के लिए आप बना सकते हैं। यानी कि ये वो तमाम स्टाइल हैं कि इसके अंदर कोई एक्स्ट्रा मटेरियल नहीं लगे हुए होते हैं, कोई एक्स्ट्रा हैवी वो जेल वगैरह या कह लें कि स्प्रे वगैरह नहीं यूज़ किए हुए होते हैं। ये नॉर्मल तरीके से हमने स्टाइल बनाए जो एक सैलून को चलाने के लिए ज़रूरी होते हैं। ये उस तरह के स्टाइल नहीं होते कि बहुत स्टिकी और खड़े खड़े हमने स्टाइल बना दिए जिसके अंदर हमारा पैसा भी बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता है और मेहनत भी बहुत ज़्यादा लगती है। अगर एक सैलून के अंदर एक वक्त में बारह तेरह क्लाइंट हैं तो डेफिनेटली आपको एक क्लाइंट के ऊपर आप आधा घंटा लगा सकते हैं स्टाइल बनाने के लिए। आप सारा घंटा एक ही स्टाइल को तो नहीं दे सकते। बारह पंद्रह जो लोग हैं उनको भी आपकी डिमांड है, आप उन लोगों को भी वो चाहेंगे कि आप उनकी तरफ भी तवज्जो दें। तो बिल्कुल इस तरह के हमारे स्टाइल होते हैं, कॉमन से स्टाइल होते हैं। तो आप लोगों ने बड़ी तवज्जो देनी है और इनको बड़े अच्छे तरीके से सीखना हमसे। हम आपके लिए लेकर आते हैं अच्छे अच्छे स्टाइल। अब हम फ्रंट की तरफ जाएंगे। फ्रंट का वाला जो हिस्सा है हमने उसको सेपरेट कर दिया। आपने ये देखना है कि हमने फ्रंट से कितनी लिमिट में बाल छोड़े हैं जो पीछे भी काम आ गए, पोनी में भी और twist में भी काम आ गए और फ्रंट का फ्लिक भी हमने बना दिया।
अब हमने फ्रंट का फ्लिक बनाने के लिए वही जो हमारे बाल क्रिम्प हुए हुए थे, हमने उनको हल्का सा स्ट्रेटनर करना है। बिल्कुल इतना भी नहीं करना है कि बिल्कुल ही ये ख़त्म हो जाए क्रिम्प, नहीं तो वॉल्यूम नहीं आएगा। और ये एंड तक के जितने भी हैं तकरीबन फ्रंट पे जितना भी आएगा क्रिम्पिंग आपने वो हल्की हल्की सी ख़त्म कर देनी है। और उसके बाद टेलकॉम से लेके उसे नीट कर देना है। नीट करने के बाद हमने आहिस्ता आहिस्ता थोड़े थोड़े से टेलकॉम की नोक के साथ twist के लिए लेयर्स उठानी है। छोटी छोटी सी लेयर्स लेनी है और लेयर्स को एक दूसरे के अंदर हमने twist करते जाना है। तो पीछे हमारी एक बैककॉम हो गई, उसके पीछे हमारी पोनी टेल हो गई और उसके आगे हमने twist बनाने, twist के आगे हमारा फ्लिक हो गया। ये इतने लेवल पे हमने फ्रंट के बाल छोड़े हुए थे। बहुत सारे लोग बहुत कम बाल छोड़ते हैं, जिसकी वजह से फ्रंट के हिस्से में खालीपन दिखाई देता है, गंजपन दिखाई देता है, जिसे पुर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फ्रेंड्स, ये जो हमारी वीडियो थी ये मोस्ट डिमांडिंग वीडियो थी, जिसकी वजह से हमने ये स्टाइल अगेन बनाना सीखा है। हालांकि हमने शॉर्ट्स के अंदर या इससे पहले भी हमने स्टाइल दिए हुए, लेकिन twist के साथ नहीं दिया हुआ था, हमने किसी भी किस्म की टेल के साथ दिया हुआ था। अगर आपको मज़ीद किसी और किस्म के hairstyle सीखना है, आप चाहते हैं कि हम मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस बनाएं और हम अपना टाइम कंज्यूम करें आप लोगों के लिए, तो काइंडली आप लोगों को भी चाहिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे से आगे शेयर करें। bell icon के बटन को दबाना ना भूलें ताकि नई नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। अब हमने तमाम twist को आ, फिंगर के साथ हमने लूज़ कर दिया है और लूज़ करने के बाद जितने भी twist हैं हम एंड तक के बना के नई लेयर लेते जाएंगे और पुरानी लेयर के साथ उसे अटैच करते जाएंगे और जितने भी पुराने twist हैं हम उनको साथ साथ लूज़ भी करते जाएंगे। और इसी तरीके से हमने ये तमाम जो twist हैं बना के पीछे की टेल के नीचे अटैच कर देना है। अब चाहे आप पीछे टेल के नीचे अटैच कर देंगे चाहे ऊपर, लेकिन दोनों सूरत में आपको सिर्फ हैंडल करना आना चाहिए। अच्छी तरीके से स्प्रे कर दें ताकि वे फाइन लगे, हमारा hairstyle कंप्लीट लगे। और ये जितनी भी पीछे के बाल हैं हमने इनको बैक कॉम करना है। बैक कॉमिंग करने के बैक कॉमिंग करने की वजह ये भी होती है कि ताकि जो हमारा hairstyle है, पीछे की जो टेल है वो फ्रंट वाले hairstyle से थोड़ी सी ऊंची हो जाए, फिर ही उसके अंदर खूबसूरती आती है। नहीं तो आगे का स्टाइल अगर उठा हुआ और पीछे का स्टाइल बैठा हो तो इसके अंदर खूबसूरती नहीं आती है। फिर हमने ये जो फ्रंट की लेयर छोड़ी थी इनको थोड़ा थोड़ा सा करके नीट एंड फाइन करना है, टेल कॉम से हल्की सी बैक कॉम करनी है और साथ ही हमने इनको स्ट्रेटनर के साथ twist बना देना है। फ्लिक अच्छी तरीके से बाउंसी फ्लिक बना देना है उसके साथ ही। साथ साथ स्प्रे भी करते जाना है ताकि हमारा फ्रंट का फ्लिक भी ना खुले और वो भी बहुत अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाए। फ्रेंड्स, इसके बाद जो है हम आगे जितने भी हमारे ये बाल हैं हमने इनको स्ट्रेटनर के साथ हल्का सा राउंड करना है। राउंड करने के बाद एक अच्छा सा फ्लिक हमने दे देना है फ्रंट के ऊपर, ताकि जो लुक है, बेसिकली जो लुक है वो फ्रंट से आती है। अगर आपका फ्रंट अच्छा ना हुआ, आपने बहुत चौड़ा सा फोरहेड छोड़ दिया या आपका बहुत छोटा फोरहेड है, आपको उसको मैनेज करना नहीं आया, तो फिर आपका तमाम पीछे का स्टाइल बनाना बिल्कुल बेकार हो जाएगा। क्योंकि आज जब तक कि जिसको फ्रंट की लुक नहीं समझ में आती उसके लिए पीछे का स्टाइल भी बिल्कुल ही बेकार ही हो जाता है।
जिससे ये ग्रेस निकलनी है वो हमारा फ्रंट है। तो बहुत अच्छे से हमने फ्रंट को कवर करना है ताकि उससे हमारी पूरे फेस की लुक निकलती है। और जो हमने इसका जो इससे पहले हमने जो एक स्टाइल बनाया था और शॉर्ट्स में दिया था, वो भी यकीनन हमने इसके साथ, इसी वीडियो के साथ अटैच कर दिया, बीच में आपको दिखा दिया, जिसकी वजह से हमारी, हमारे पास डिमांड आई थी कि आप स्टाइल का ट्यूटोरियल भी बना के दें। फ्रेंड्स, किसी भी वीडियो को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है, मेहनत कंज्यूम होती है, तो आप लोग को चाहिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमें फॉलो करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ साथ अच्छे अच्छे कमेंट्स भी क्या करें जिससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हम नई से नई वीडियो बनाने के लिए हमारे अंदर एक पैशन पैदा हो जाता है ताकि हम आपको अच्छे से अच्छा काम दिखा सकें और आप भी अपने अपने सैलून के अंदर उसको अप्लाई कर सकें। बेहतरीन परफेक्ट ये काम होता है कि जिसको भी जो भी चाहे अपने सैलून के अंदर अच्छे तरीके से इसे अप्लाई कर सकता है। पीछे से बालों को स्ट्रेट कर देना, अगर आपका दिल चाहता है स्ट्रेट कर दें, वरना नहीं तो नीचे की जो लेयर्स हैं आप उनको रॉड भी कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये स्टाइल पसंद आए तो कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं कि कैसा लगा। Thank you for watching my channel.